नमस्कार दोस्तों, मौसम की ताज़ा अपडेट में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी अभी बड़ी खबर लेकर के आ रही है rajasthan mausam vibhag के अनुसार कि मौसम में बहुत ही बदलाव आ चुका है। अगर मौसम विभाग के मुताबिक बात करें कि 15 से 20 December का जो मौसम है जो किस प्रकार रहने वाला है, यानी मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी कर दिया गया, यानी घना कोहरा के साथ साथ मध्यम व निम्न बारिश की संभावना बनी हुई है। जबकि दोस्तों शीतल पवनें लहर भी शुरू हो गई, यानी हल्की व मध्यम बारिश के साथ साथ बेहद ही ठंड पड़ने की संभावना बनी हुई है। दोस्तों दक्षिणी राजस्थान व पूर्वी राजस्थान के कुछ जिलों में, जैसे बात करें कोटा संभाग, उदयपुर संभाग और जयपुर और भरतपुर संभाग, इधर से पश्चिमी राजस्थान में भी जोधपुर संभाग और बीकानेर संभाग में कड़ाके की सर्दी देखने को मिली और घना कोहरे के साथ साथ आंशिक रूप से बादल भी छा सकते हैं। तो जानेंगे मौसम विभाग के मुताबिक कि मौसम है जो किन किन जिलों में छाने वाला है और हल्की व मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है। दोस्तों मौसम विभाग के अनुसार जान लेते हैं किस प्रकार मौसम बना हुआ है। दोस्तों बात कर लेते हैं मौसम विभाग के मुताबिक कि 15 December जो स्थिति बनी हुई है राजस्थान में किस प्रकार मौसम रहने वाला है। तो मौसम विभाग के मुताबिक जान लेते हैं 15 December को दक्षिणी राजस्थान की बात करें दोस्तों, दक्षिणी राजस्थान में मध्यम व भारी बारिश की संभावना बताई जा रही है, यानी मौसम है जो भयंकर ठंड व उमस यानी कोहले पड़ने की संभावना बनी हुई है, यानी भयंकर घना कोहरा भी छा सकता है। मौसम है जो सुबह से भी आंशिक रूप से बादल छा सकते हैं, लेकिन दोस्तों दोपहर बाद हल्की मध्यम बारिश भी देखने को मिल सकती है कुछ जिलों में, जैसे कोटा, बारां, झालावाड़ और उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा आदि जिलों में आंशिक रूप से बादल छा सकते हैं और मध्यम व निम्न बारिश की संभावना भी बनी हुई है। यानी मौसम विभाग ने भी अलर्ट जारी कर दी गई, यानी 40 से 50 किलोमीटर की रफ्तार से हवाएं भी बह सकती है। दोस्तों शीतल पवनें लहर भी चल सकती हैं कुछ जिलों में। जबकि बात करें दोस्तों इन जिलों की, तो इन जिलों में भी मौसम है जो सुबह से आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे और 20 से 30 की रफ्तार से हवाएं बहेंगी। दोस्तों शीतल पवनें लहरें बह सकती हैं। जबकि बात कर लेते हैं पश्चिमी राजस्थान की, तो पश्चिमी राजस्थान में बेहद ही ठंड रहने वाली है, यानी उमस घना कोहरा भी छा सकता है कुछ जिलों में और कुछ जिलों में आंशिक रूप से बादल भी छा सकते हैं, जैसे हनुमानगढ़, चूरू, नागौर, इधर से बाड़मेर और जोधपुर जिले में भी घना कोहरे के साथ साथ हल, हल्का मध्यम बारिश भी देखने को मिल सकती है। अगर मौसम विभाग के अनुसार कोई भी न्यूज अपडेटिंग आएगी तो हम आपको तुरंत अवगत कराएंगे इस चैनल।